सेंटर में टीम iqoo soul मौजूद होती है सर्कल के, तो आप मान के चलिए कि वो चिकन डिनर की स्टोरी लाइन के आसपास ही जाते हुए नजर आते हैं। बट टीम लॉल्स के कुणाल को स्पॉट किया गया जॉनसन के द्वारा, इंस्टेंट नॉक और फिनिश हमें देखने को मिल जाएगा। मैं इसी फील्डिंग की बात कर रहा था जो टीम हीरो एक्सट्रीम godlike ने सेट की थी, अपने प्लेयर्स को थोड़ा स्प्लिट पे रखा था और अभी के लिए जो माइंडसेट है टीम हीरो एक्सट्रीम godlike का वो सिंपल है, नॉक किया, फिनिश किया, इंस्टेंट स्लैम इन करते हुए नजर आएंगे। और हम मिनी मैप में देख भी सकते हैं दो तरफा वार वो करते हुए नजर आएंगे। जॉनथन, एक स्मोक उन्होंने सामने किया जरूर है, अब देखना ये टीम लॉल्स वो इस थ्री we four की चुनौती के लिए कितने तैयार हैं।
देखिए, बेशक आप क्लासिक में साथ मिलके जरूर खेलते हैं, लेकिन जब बात आती है स्पोर्ट्स की, जब बात आती कंपटीशन की, कॉम्पिटिटिव की, तब आप एक दूसरे के विरुद्ध खेलते नजर आ रहे हैं। जी हम बात कर रहे हैं हीरो एक्सट्रीम godlike की तरफ से जॉनथन और सामने टीम लॉल्स की तरफ से लॉल्स। मजा आएगा इस बैटल को देखने में, वन ऑन वन फाइट। अभी भी जस्ट एक फाइट को जीत के आई यहाँ से टीम, लेकिन सवाल अभी दिमाग में है कि देखिए हीरो एक्सट्रीम godlike तो अभी ये छोड़ चुकी है कि सर्कल में जाना है कि नहीं। पहले प्रायोरिटाइज करेंगे इस फाइट को, कोशिश करें नंबर्स का एडवांटेज है तो और भी ज्यादा बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले इस फाइट में।
लॉल्स के बहुत करीब वो ग्रेनेड जाएगा, लॉल्स को डाउन भी किया जाएगा। जॉनथन का वो ग्रेनेड, आप इन दोनों के बारे में चर्चाएं कर ही रहे थे कि वहां पे लॉल्स को टेक डाउन किया गया। नौ ग्रेनेड्स हम देख पा रहे थे जॉनथन के पास, अब वो आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। मुदित, ये एक बेहतर ग्रेनेड साबित हो सकता था, लेकिन मैं जिस चीज की चर्चा कर रहा था वो कम्युनिकेशन ऑन पॉइंट, वो सिनर्जी ऑन पॉइंट, और अभी के लिए हीरो एक्सट्रीम godlike वो अनबीटेबल नजर आ रहे हैं। सात टोटल फिनिशेस निकाले गए, बट अब बारी है जोन के अंदर जाने की। godlike अब उनको सर्कल के अंदर जाना पड़ेगा। टीम iqoo soul, उन्होंने थोड़ा रश किया, टीम इंसेन की मुश्किलें वो बढ़ाते हुए नजर आए, लेकिन अब वो जो पलटवार है वो देखने को मिलेगा। सेम उन्होंने रोनी को डाउन किया और वो जोन के बाहर से शॉट्स लेते हुए नजर आ रहे हैं। नकुल को भी उन्होंने स्पॉट किया जरूर है। हीरो एक्सट्रीम godlike वो अभी के लिए iqoo soul पे हावी होने के लिए पूरी तरीके से तैयार। वो एक ग्रेनेड जाएगा जॉनथन का बहुत ज्यादा नजदीक, लेकिन वो नॉक अभी तक आया नहीं है। और रिवाइवल वो बहुत बेहतरीन तरीके से एग्जीक्यूट हुए। manya के ऊपर वो ग्रेनेड आता वो नजर आएगा।
नो
टीम ड्रैगन्स के आईडी उनको भी डाउन किया गया और टीम iqoo soul वो एक सैंडविच सिचुएशन में फंसते हुए नजर आएंगे।
निंजा यहां पर अभी के लिए एक अकेले इकलौते खिलाड़ी बचते नजर आए, लेकिन टीम ड्रैगन्स ने पूरे के पूरे उनके खिलाड़ियों को समाप्त कर दिया, जिसके चलते हीरो एक्सट्रीम godlike आज के दिन का एक और विनर विनर चिकन सुनिश्चित करेगी। पिछला मुकाबला काफी बेहतर था और ये तो हम कह सकते हैं एक बेहतरीन मुकाबला उनके लिए निकलता नजर आया।